Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। आज की वीडियो में फाइनली मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने oppo k10 5g के फ़ोन में always on display सेटिंग कैसे करेंगे, अपने lock screen पर अपना नाम कैसे लिखेंगे। दोस्तों प्ले स्टोर ओपन करना है आपको, यहाँ पे सर्च करना है always on display. Always on display search करने के बाद बहुत से एप्लीकेशन दिखाई देंगे, लेकिन ध्यान रहे आपको यही एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। इसको आप लोग देख सकते हैं, इसकी रेटिंग वगैरह, और एक मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। यहाँ पे काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन always on display के लिए, lock screen पर नाम लिखने के लिए। आप सिंपली अपने फ़ोन में ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे एक्सेप्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे राइट साइड में अलाउ नाउ का ऑप्शन है, अलाउ नाउ के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे परमिशन वगैरह मांगेगा तो आप लोगों को परमिशन दे देनी है। यहाँ आप देख सकते हैं सबसे ऊपर ही मिल जा रहा है always on display. आप इसको यहाँ से परमिशन दे दीजिए ऑन करके। इसके बाद बैक आ जाइए। इसके बाद मे बी लेटर का ऑप्शन है, मे बी लेटर के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद बहुत से ऑप्शन दिखाई देते हैं। यहाँ पे दूसरे नंबर पे है वॉच फेस कस्टमाइजेशन का ऑप्शन। आप लोगों को वॉच फेस कस्टमाइजेशन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जिसे आप लोग इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे कुछ जो बेसिक सेटिंग होती है, इनको करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जैसे डिजिटल क्लॉक साइज, जब आपका फ़ोन लॉक होगा तो क्लॉक जो शो होगा उसका साइज आप लोग यहाँ से चूज कर लीजिए। हावर्स का कलर कैसा होना चाहिए यहाँ से चूज कर सकते हैं। मिनट का कलर कैसा चूज हो करना चाहिए यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे मिनट का कलर आप लोग चेंज करना चाहते हैं चेंज भी कर सकते हैं। A M P M show कर सकते हैं, ट्वेंटी फोर हावर्स शो कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। इसके बाद फाइनली आपको मिल जाता है ऑन स्क्रीन मेमो का ऑप्शन। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप lock screen पे always on display के लिए जो भी नाम लिखना चाहते हैं यहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं। यहाँ पे नाम, मोबाइल नंबर कुछ भी आप लोग लिख सकते हैं, सब कुछ यह सपोर्ट करता है। यहाँ पे हम अपना नाम लिख देते हैं। इसके बाद एक इमोजी यहाँ पे हम सेट कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे मेमो फॉन्ट साइज का ऑप्शन। मेमो फॉन्ट साइज के ऑप्शन पे हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसका हम जो है जो lock screen पर कितने साइज में शो होना चाहिए इसका साइज चूज़ कर लेंगे आप अपने हिसाब से। इसके बाद यहाँ पे इसका कलर चूज कर लेंगे। कलर पर क्लिक करेंगे तो कोई भी कलर आप लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे राइट साइड में नीचे की तरफ सेलेक्ट का ऑप्शन है, सेलेक्ट के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर देंगे, कलर चूज हो जाएगा। और इसके बाद इस एप्लीकेशन के अंदर हमें कुछ भी सेटिंग नहीं करनी है, कुछ भी नहीं करनी है। आगे यहाँ पे अगर आप लोग एक्स्ट्रा सेटिंग करना चाहते हैं कर सकते हैं, वरना हम इसको ऐसे ही रहने देंगे। यहाँ पे जैसे कि डिजिटल क्लॉक साइज है, डेट फॉर्मेट है, बैटरी डिस्प्ले है, चार्जिंग स्टेटस है, बैटरी साइज है, ये सब शो करना है तो इस पर क्लिक करके शो कर सकते हैं, वरना ऐसे ही इसको छोड़ दीजिए। अब इसके बाद फाइनली इस एप्लीकेशन को हम लोग कट कर देंगे और अपने फ़ोन को हम लॉक करेंगे। इसके बाद दिखाएंगे आपको always on display के रूप में हमारे lock screen पे हमारा नाम कैसा शो हो रहा है। यहाँ हम देख सकते हैं फ़ोन को लॉक कर दिया, चार सेकंड सिर्फ आपको वेट करना है। इसके बाद ऑटोमेटिक यहाँ आप देख सकते हैं टाइम का कलर हमने चेंज किया था जो कि आपको ऊपर ही दिख रहा है। यहाँ पे हमने जो कलर नाम का रखा था वह यहाँ पे दिख रहा है, इमोजी लगाया था वह भी शो हो रही है। तो इस तरीके से बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, आप लोग always on display के लिए lock screen पे अपना नाम लिखने के लिए इसका यूज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।